तो चलिए जी आज बनाते हैं होली स्पेशल रेसिपी, जो कि थोड़ा सा हमने उसको हेल्दी वर्जन बनाने की कोशिश करी है, लेकिन बहुत ही गजब रेसिपी बनके तैयार होगी। तो चलिए बनाते हैं मालपुआ, आटे के मालपुआ। तो सभी को सबसे पहले welcome मेरे Bitti's Kitchen चैनल में। और आप लोग यार देखते हैं लेकिन सब्सक्राइब नहीं करते, तो प्लीज़ अगर आप देख रहे हैं तो मुझे मोटिवेट करिए कि आप सब्सक्राइब करिए, लाइक करिए। अगर कुछ कमेंट करना है आपको कैसा लग रहा है तो आप वो भी कमेंट करिए, और आप कहाँ से देख रहे हैं मुझे ज़रूर बताइए। तो चलिए फिर शुरू करते हैं। ये है खोया, हमने सुबह सुबह खोया बनाया था। तो ये हमने लगभग चार किलो सॉरी दो किलो दूध में हमने ये ढाई सौ ग्राम खोया जो है वो तैयार हुआ है। अब हम इसमें कि हम इसी से हम बनाएंगे मालपुआ। तो यहाँ पर हमने थोड़ा सा ले लिया, दो तीन चम्मच हमने लिया हुआ है खोया, और ये भी सॉफ्ट था तो हमने हाथ से ही इसको मैश कर लिया। अगर आपका थोड़ा सा मतलब या फिर मावा भी इसको बोलते हैं, तो अगर आप थोड़ा सा हार्ड है तो आप उसको हल्का सा गर्म करके भी इस तरह से इसको मिक्स कर सकते हैं। तो या तो आप rabri अगर है तो rabri से भी बना सकते हैं, नहीं तो सिंपल दूध अगर है तो दूध से भी बना सकते हैं। और जो मैं यहाँ पर टिप्स एंड ट्रिक्स बता रही हूँ उसको आप ज़रूर से ज़रूर फॉलो करिएगा, तो उससे क्या होगा, आपका बिल्कुल परफेक्ट बन के तैयार होगा। तो अब चलिए शुरू करते हैं। तो यहाँ पर आपने जैसे देखा दूध, तो हमने दूध यहाँ पर एक ग्लास में लिया हुआ है। तो हम इसको थोड़ा सा rabri फॉर्म करने की कोशिश करेंगे, कोशिश नहीं करेंगे मीन्स कि वो बन ही जाएगा। तो यहाँ पर हमने इतना दो तीन चम्मच जो खोया लिया उसको हमने क्रश कर लिया। अब हम यहाँ पर डाल देंगे दूध। तो यहाँ पर हमने दूध डाल दिया। अब इसको हम थोड़ा सा गैस में हम गर्म कर लेंगे और मुश्किल से दो मिनट हम करेंगे तो ये पूरा rabri फॉर्म में तैयार हो जाएगा। और अगर आपके पास rabri या खोया कुछ भी नहीं है तो आप सिंपल दूध से ही इसको बना सकते हैं। जो बैटर आप बनाएंगे उसमें सिर्फ आप दूध का यूज़ करिए, या फिर कंडेंस्ड Milk अगर आपके पास है तो आप थोड़ा सा उसका यूज़ कर सकते हैं। तो उससे क्या होगा, थोड़ा रिचनेस थोड़ा अच्छा बनता है। तो यहाँ पर हमने देखिए दूध डाल दिया। अब हम इसको अच्छे से थोड़ा सा मैश कर देंगे, जैसे कि लम्ब्स ना रहें, तो इससे हमने मैश कर दिया है। और सॉफ्ट है ना तो वो अपने आप घुल जाएगा। मुश्किल से दो मिनट हमने इसको फिर इस तरह से थोड़ा सा किया, स्टिर किया, तो फिर ये अपना rabri फॉर्म में तैयार हो गया। अब हम इसको बंद कर देंगे और अब हम बैटर की तैयारी करते हैं। तो यहाँ पर हमने देखिए ये हम थोड़ा सा इसको और घुमा रहे हैं, जितना आप घुमाएंगे ना तो उसे लम्ब्स जो हैं वो हट जाएंगे। और अब हमने यहाँ पर आटा लिया, आटा हमने पूरा चाल लिया था। तो अब हमने यहाँ पर दो कटोरी आटा लिया हुआ है। तो अब हम आटे के मालपुआ बना रहे हैं। अगर आप मैदा का बनाना चाहते हैं तो वो भी बना सकते हैं। हमारे घर में बेटू है तो मतलब मुझे ऐसा लगा कि यार थोड़ा सा हेल्दी बनाना चाहिए, तो फिर यहाँ पर हमने ये अब यहाँ पर हमने थोड़ा सा पिंच ऑफ सोडा डाला, मीठा सोडा जो होता है वो हमने डाला, पिंच ऑफ डाला है। इसको हम पहले अच्छे से मिक्स कर लेंगे। फिर उसके बाद यहाँ पर थोड़ा थोड़ा करके हम rabri डालेंगे, बिल्कुल थोड़ा थोड़ा करके उसको हम मिलाते जाएंगे। अब इसी स्टेज पे अगर आपके पास rabri या खोया कुछ भी ऐसा नहीं है, नहीं बना सकते, तो आप यहाँ पर थोड़ा थोड़ा करके सिर्फ दूध ही डालते जाइए तो भी अच्छा बन जाएगा। तो यहाँ पर अब हमने इसको अच्छे से हम वो मिक्स कर लेंगे। और अभी मैं आपको जो टिप्स एंड ट्रिक्स बताऊंगी उसको ज़रूर फॉलो करिएगा। मैं आपको बता रही हूँ, आप होली में बनाइए, बहुत गजब रेसिपी बनके तैयार होगी। अभी आप लास्ट में रिव्यू भी देखेंगे कि लोगों को जेन्युइनली अच्छा लगा है, ये कोई ये नहीं कि हाँ ज़बरदस्ती वाला सीन नहीं है, एक्चुअल में अच्छा लगा है। तो इसको आप ज़रूर से ज़रूर ट्राई करिएगा। तो अब देखिए हम इसको यहाँ पर गूँथ नहीं रहे, हल्का सा भुरभुरा करके हम इसको मिक्स किए ले रहे हैं। आप थोड़ा थोड़ा हम दूध इसमें डालेंगे और इसको हम इस तरह से मिक्स करेंगे, थोड़ा थोड़ा ही डालना है आपको, और तो हम इसको मिक्स करते जाएंगे जिससे कि बैटर जो है वो थोड़ा सा बिल्कुल सॉफ्ट बैटर बिल्कुल तैयार हो। एकदम से आपको नहीं डालना हो। देखिए थोड़ा सा ये बाहर भी हो गया, तो किचन में इस तरह से काम चलता रहता है, थोड़ा सा मैशी होता रहता है। तो अब यहाँ पर हम क्या करेंगे, तो एक बार मैं आपको ये बताना चाहती हूँ कि लास्ट में मैं आपको बताऊँगी कि यहाँ पर मैं इसमें आपको क्या करना है कि जैसे आप जिस दिन आपको बनाना है ना, तो मैं मेरा ये रिकमेंडेशन है कि आप उसी दिन इनको बनाएं, रखें नहीं ज़्यादा कि हाँ दो तीन दिन तक आप इनको रख रहे हैं। बहुत जल्दी बन के तैयार हो जाते हैं। जल्दी तो नहीं बन के तैयार होते क्योंकि ये मालपुआ है तो ये थोड़ा सा इसको अगर हम घी में फ्राई करें तो टाइम टेकिंग होता है, क्योंकि आप अगर बहुत ज़्यादा तक देर तक कर देंगे ना, बहुत जल्दी जल्दी फ्राई करेंगे तो सिर्फ ऊपर से ब्राउन ब्राउन कलर आ जाएगा और ये अंदर पकेंगे नहीं। तो आपको चाहिए कि आटा जो अंदर है वो अच्छे से पके, पुआ जो है वो अच्छे से पके। तो इसको बहुत धीरे धीरे फ्राई करना पड़ता है जो कि टाइम टेकिंग होता है। तो इसीलिए अगर आपको जैसे कल खाना है या फिर रात को खाना है तो एक दिन पहले ही बनाइए, ज़्यादा दिनों तक मत बना के रखिएगा। तो हमने जो है काउंटर को हमने साफ़ कर लिया और ये देखिए आप बैटर की कंसिस्टेंसी देख सकते हैं। इस तरह से इसका आपको कंसिस्टेंसी होनी चाहिए बैटर की। इसमें कोई लम्स नहीं है, एक आधे अगर होंगे तो उससे कोई फ़र्क नहीं पड़ता है। तो ये अब यहाँ पर हम चाशनी बनाएंगे। तो यहाँ पर दो कटोरी हमने जैसे लिया था आटा, तो हमने दो कटोरी यहाँ पर चीनी ली है। तो ये परफेक्ट मीठा बना था, बिल्कुल परफेक्ट मीठा बना था। अगर आप थोड़ा सा कम प्रेफर करेंगे तो आप डेढ़ कटोरी ही यूज़ करिएगा। अब हमने यहाँ पर एक कटोरी पानी लिया, तो दो कटोरी चीनी में हमने एक कटोरी पानी लिया। अगर आपको कम चाहिए, थोड़ा सा आप चाहते हैं तो आप डेढ़ कटोरी यूज़ करिएगा। यहाँ पर हमने सैफरन डाल दिया। यहाँ पर मैं आपको बहुत इंपॉर्टेंट ट्रिक देना चाहती हूँ कि यहाँ पर आपको तार वाली चाशनी नहीं बनानी है, आपको सिर्फ और सिर्फ यहाँ पर ये मिक्स हो जाए, थोड़ा सा स्टिकी हो जाए, चिपचिपी हल्की सी आपको हाथ में लगेगी, बस उतना ही आपको करना है। मतलब कि आपको जब ये पूरी घुल जाएगी तो दो मिनट तक ही आपको करना है, तो बस उसके ज़्यादा आपको तार वार नहीं बनाना है। यहाँ पर मैंने थोड़ा सा इलायची पाउडर डाल दिया था, आपने जैसे देखा होगा, तो अच्छा फ्लेवर आएगा। और अब मैं लास्ट में थोड़ा सा कलर डालूंगी, बिल्कुल पिंच ऑफ, उससे क्या होगा कि थोड़ा सा और ये अच्छा लगेगा। तो मैंने डाला, अगर आपके पास, अगर आप नहीं डालना चाहते तो नहीं भी डाल सकते हैं। अब यहाँ पर मैंने थोड़ा सा गार्निश करने के लिए पिस्ता लिया, इसको मैं कट कर लूँगी। तो मैं फिर से चाशनी में आपको बताना चाहती हूँ कि चाशनी और चाशनी में ही मैं आपको ये ज़रूर बताऊँगी कि आप क्या करिएगा कि जैसे कि आप उसको डिप कर मालपुआ जैसे आप डिप करेंगे ना उसमें, तो आपको क्या करना है कि जो चाशनी है वो गुनगुनी होनी चाहिए, या फिर आप बिल्कुल गैस जो है बिल्कुल आप लो फ्लेम में कर लीजिए और मालपुआ जब डिप कर रहे हैं तो वो बिल्कुल गुनगुनी में होनी चाहिए, तभी फिर उसके बाद तभी आप उसको बाहर भी निकालिए, नहीं तो फिर क्या होगा उसमें जैसे चीनी फिर हार्ड हो जाएगी ना, तो फिर क्या होगा उसमें चीनी ऊपर से चिपक जाएगी। तो ये आप थोड़ा सा देखिएगा। अब देखिए यहाँ पर मैंने घी का यूज़ किया, तो, तो मैंने घी जो है वो बिल्कुल बिल्कुल लो उसमें लेवल पर रखा हुआ है, ज़्यादा मैंने घी इसमें भर नहीं दिया है। और मैंने ये चमचा के साइज़ आप देख सकते हैं, तो मैंने हाफ चमचा ही, I think half चमचे से भी थोड़ा ज़्यादा बस यूज़ किया, पूरा नहीं डाला मैंने इसमें।
और ये देखिए इस तरह से आप ऊपर से भी घी थोड़ा सा डालते रहिए उसमें और इस तरह से फिर पलटिए। तो ये धीरे धीरे इसको आप पकाइएगा, बिल्कुल लो फ्लेम में पकाइएगा जिससे ये अंदर से पूरा पक जाए। तो ये टाइम टेकिंग होता है, लेकिन ये बन के जब तैयार होगा ना, तो अब बीच में आप देखिए थोड़ा सा पोर्स हो गए ना, तो ये परफेक्ट मालपुए बन के तैयार हो रहे हैं। तो इस तरह से आप अलट पलट करके अच्छा रंग देखिए, पीछे भी अच्छा रंग आ गया और थोड़ा सा आगे भी अच्छा रंग इसमें हो जाए। तो इस तरह से आपको इसको, अब ये मैं आपको बता दूं कि ये बिल्कुल भी जैसे मुझे पहले लगा कि बहुत ज़्यादा घी सोख कर लेगा, लेकिन नहीं करता। इतने उसमें मेरे लगभग जो दस इस बैटर में दस ग्यारह मालपुए बन के तैयार हो गए थे और इस घी में पूरे मालपुआ बन के तैयार हो गए थे। तो अब आप सोच सकते हैं कि ज़्यादा एब्जॉर्बिंग भी नहीं है कि आप सोचे कि अरे पूरा घी पी लेगा, तो ऐसा बिल्कुल भी नहीं है। तो इस तरह से आप बनाइए। बस आपको यहाँ पर ये चीज़ ध्यान रखनी है कि जो आपने चाशनी, मैं फिर से बता रही हूँ, चाशनी गुनगुनी ही रखिएगा जब आप डिप कर रहे हैं। थोड़ी सी भी ठंडी हो तो गैस जो है बिल्कुल लो फ्लेम में ऑन कर लीजिए और फिर डिप करते हुए उसको, और आप उसको लगभग जैसे आप एक आपने डाला मालपुआ, फिर उसके बाद उसको आपने चाशनी में डिप कर दिया, फिर दूसरा आप डाल रहे हैं मालपुआ फ्राई कर रहे हैं, तो इसको आप जब पूरा फ्राई हो जाए तब आप पहला वाला जो है चाशनी से निकालें। तो इतना टाइम आप रखेंगे ना तो परफेक्ट वो एब्जॉर्ब भी कर लेगी और अच्छा फ्लेवर आएगा। तो इस तरह से देखिए मैंने एक्सेस जो घी है प्रेस करके मैंने निकाल लिया, बहुत कम ही घी एब्जॉर्ब हुआ था, तो बस दो तीन बूंदे ही निकली हैं। अब मैं इसको चाशनी में डाल दूंगी। तो चाशनी आपको अभी तो ये गर्म ही थी, लास्ट में मैं क्या करूँगी, बार बार इसको मैं थोड़ा सा गुनगुना करती रहूँगी, नहीं तो फिर वो चीनी जो है पर चिपक जाएगी। लेकिन ये बहुत बढ़िया बन के तैयार होते हैं। तो मैं फिर से रिकमेंड करूँगी आप ज़रूर से ज़रूर इसको ट्राई करिए, ज़रूर से ज़रूर बनाइए, बहुत ही। और इनको प्लीज़ गरम गरम मत, मैं मैं तो नहीं प्रेफर करूँगी। लगभग तीन घंटे बाद अगर आप खाएंगे ना, जब थोड़ा सा ठंडे हो जाएंगे तो ज़्यादा फ्लेवर इन्हांस होके आता है। फ्रिज में मत रखिएगा, नहीं तो वो बिल्कुल कुड़ुक हो जाएंगे, कड़क हो जाएंगे। तो लेकिन तीन घंटे बाद खाएंगे, लगभग तीन या एक घंटे बाद ऐसे खाएंगे। तो हम लोगों ने तीन घंटे बाद खाए थे, इसलिए मैं आपको बता रही हूँ। बहुत अच्छे लगे थे, बहुत गजब लगे थे। ये देखिए आप जब ऐसे डालेंगे ना तो देखिए पोर्स बिल्कुल साइड में भी आ गए हैं और ऊपर से थोड़ा सा घी डाल दीजिए। तो इस तरह से मैंने लगभग दस ग्यारह मालपुए इस बैटर से, दो कटोरी बैटर से बना लिए थे और इतने एनफ हो गए थे, क्योंकि लोग एक दो, लेकिन ये बहुत ही अच्छे बने थे, सबने खाया मेरे यहाँ पर। तो तो ज़रूर से ज़रूर होली में बनाइए। तो ये देखिए मैंने सारे बना लिए। अब इसमें मैं पिस्ता से गार्निश कर दूँगी इसको। तो थोड़ा सा आप चाशनी में ध्यान रखने रखिएगा, थोड़ा सा आप जो बैटर बना रहे हैं उसमें ध्यान रखिएगा, ये परफेक्ट फिर बिल्कुल बन के तैयार हो जाएंगे। तो इसको ज़रूर से ज़रूर बनाइए। अगर आपको मेरी रेसिपीज़ अच्छी लग रही हैं तो सब्सक्राइब करिए, लाइक करिए और शेयर करिए, और प्लीज़ मुझे मोटिवेट करिए, कमेंट करिए कि आप कहाँ से देख रहे हैं।
फिर से गाओ।
बाय बाय, टेक केयर और वीडियो देखते जाइए।
एक नंबर।
बुआ तुम बताओ, बुआ खा रही हैं, बताओ कैसा लगा?
एक नंबर, एक नंबर,
नहीं ज़बरदस्ती नहीं, सही सही बताओ।
बहुत बढ़िया, सही, बहुत बढ़िया।
हम्म
बहुत।
बुआ तुमको कैसा लगा? हाँ कैसा लगा?
खाओगे?